आज हमारा सब्जेक्ट है हिंदी ओके सो आज हम हिंदी में बात करेंगे हमारे हिंदी की पहली कवीता पढ़नी है जिसका नाम है चुन्नु मुन्नु चुन्नु नाम का एक लड़का होता है ये दिखो दिखाए दे रहा है ये चुन्नु है क्या है इसका नाम चुन्नु और उसका भाई होता है उसका नाम होता है मुन्नु दिख रहे है न एक जैसे हाँ क्यों ये पता है ये दोनो भाई है हमारे भाई बहन होते हैं न हाँ वैस दिन क्या होता है ममा रजगुले बनाती है रजगुले सबको पैसंदे ना हाँ इसलिए लेकिन चुन्नु क्या बोलता है चुन्नु बोलता है मैं खाऊंगा रजगुला तो मुन्नु बोलता है नहीं नहीं मैं खाऊंगा रजगुला चुन्नु और मुन्नु दोनों में क्या ह होती है बहएज होती है वो बहुत जगडते है कि मैं खाऊंगा चुन्नू बोलता है और मुन्नू बोलता है मैं खाऊंगा इसमें दोनों की बहएज होती है इतनी जोर से बहएज होती है कि मम्मी को आवाज जाती है हला मम्मी को सुनाए देता है कि चुन्नू मुन्नू का ये है इसलिए वहां से कौन आता है मम्मी मम्मी आती है और मम्मी देखती है ये दोनों जगड रहे हैं ये दोनों तो लड रहे हैं जोर-जोर से तो मम्मी को बहुत गुस्सा आता है तो मम्मी इनको क्या करती है डाट लगाती है हम जब जगडते हैं तो मम्मी डाट लगाती है न चाहिए और मिल जोल के रहना चाहिए समझ में आया बच्चों क्या बोलती है मम्मी जगडा नहीं करना है पदमाशी नहीं करनी है आप दोनों मिल के खाने है रसगुलy ओके चुन्नू मुन्नू थे दो भाई रसगुले पे हुई लड़ाई रस गुल्ले पे हुई लड़ाई चुन्नू बोला मैं खाऊंगा मुन्नू बोला मैं खाऊंगा ला सुनके मम्मी आई दोनों को खुब डाट लगाई कभी न लड़ना कभी न चगडना आपस में तुम मिलकर रहना चुन्नू मुन्नू थे दो भाई रस गुल्ले पे हुई लड़ाई चुन्नू बोला मैं खाऊंगा मुन्नू बोला मैं खाऊंगा हला सुनकर मम्मी आई दोनों को खुब डाट लगाई कभी न लड़ना न जगडना आपस में तुम मिलकर रहना ओके समझ में आई तो ओके वो उमने सीखी चुन्नू और मुन्नू ओके चलो बाद में और दूसरा सेशन में दूसरी कवीता पढ़ेंगे बाई